Hello students, good morning. Welcome to class second. Today we solve exercise 11.1. Question number first. Share 10 toffees equally among 5 children. यहाँ पे आपको 10 टॉफ़ीज़ दे रखी है, इनको 5 चिल्ड्रन में हमें डिस्ट्रीब्यूट करना है और वो भी इक्वली करना है। तो डिवीजन का मतलब ही होता है कि डिस्ट्रीब्यूशन, कि हम जो नंबर्स दे रखे हैं उनको डिवाइड कर देंगे तो हमारे पास इक्वल नंबर आ जाएगा कि कितने बच्चों के पास कितनी टॉफ़ी आएंगी। How many does each child get, तो ईच चाइल्ड को कितनी टॉफ़ीज़ मिली। यहाँ पे हमारे पास 10 टॉफ़ीज़ हैं और 5 चिल्ड्रंस में हमें डिस्ट्रीब्यूट करनी है, तो हमें इसके 5 ग्रुप्स बनाने पड़ेंगे। ठीक है, तो 1 group, 2 group, 3 group, fourth group, fifth group. तो 5 चिल्ड्रंस हो गए हमारे पास, 5 ग्रुप्स बन गए। हमारे एक ग्रुप में कितनी टॉफ़ीज़ आई हैं? वन और टू, टू टॉफ़ीज़। तो यहाँ पे हमारा आंसर आ जाएगा 2। तो आपको अपनी नोटबुक में ये पिक्चर्स भी ड्रॉ करनी है students, and then you do this work. Okay, second part B, distribute 12 marbles equally among 4 childrens. यहाँ पे 12 मार्बल्स आपको दे रखी है और इनको 4 चिल्ड्रंस में आपको डिस्ट्रीब्यूट करना है। तो हम यहाँ पे भी ग्रुप्स बनाएंगे। ग्रुप्स बनाने से पहले मैं आपको एक और चीज़ बता दूं कि उसको इजी मेथड और भी ज़्यादा हो जाएगा अगर हम 12 को डिवाइड करते हैं 4 से, तो 4 की टेबल बोलें कि 12 आ जाए। क्या बोलना है? 4 की टेबल बोलनी है कि 12 आ जाए। 4 वन जा 4, 4 टू जा 8, 4 थ्री जा 12। तो 3 बार हमने बोला तो हमारे पास ग्रुप्स कितने का बन जाएगा? 3 3 का। 1 2 3, 3 चीज़ का एक ग्रुप बना लिया। Then second group, then third group, then fourth group. How many groups are there? 4। तो 4 चिल्ड्रंस के ग्रुप्स बन गए। अब 1 चिल्ड्रन को कितनी मार्बल्स मिली है? 1 2 3, तो 3 हमारा आंसर हो जाएगा, right. Same here also we do. First question में भी हम ऐसा ही कर सकते हैं। 10 टॉफ़ीज़ हैं, 5 चिल्ड्रन में डिस्ट्रीब्यूट करनी है, तो 10 को हम डिवाइड कर सकते हैं 5 से, मीन्स 5 की टेबल बोलनी है कि 10 आ जाए। 5 वन ज़ा 5, 5 टू ज़ा 10, तो 2 2 का ग्रुप हमने बना लिया था, है ना, सेम ऐसे ही है। Then third question, Share nine mangoes equally among three childrens. यहाँ पे हमें नाइन मैंगोज दे रखे हैं और हमें उन्हें डिस्ट्रीब्यूट करना है थ्री चिल्ड्रंस में। So we divide nine by three, means three की टेबल बोलेंगे कि नाइन आ जाए। थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री थ्री ज़ा नाइन, तो थ्री आया। तो थ्री थ्री का ग्रुप्स हम बना लेंगे। One two three mango, here also three mangoes, here also three mangoes. तो थ्री मैंगोज का ग्रुप बन गया है और हमारे वन ग्रुप में आए हैं three mangoes. So here answer is three. Okay, then next question, group the following objects as stated. जैसे इसमें दिया हुआ है उस टाइप से आपको ग्रुप्स बनाने हैं। ग्रुप ऑफ थ्री, थ्री स्टार्स के ग्रुप, वन टू थ्री, इन थ्री को एक सर्किल में बंद कर दो तो ये एक ग्रुप बन गया। One two three, then again we enclose the three stars in one circle, the second group. One two three, three stars we enclose in a circle and make the third group. How many groups are there? There are three groups we make of three stars. हमने यहाँ पे तीन ग्रुप बनाए, थ्री ग्रुप्स बनाए हैं थ्री स्टार्स के। सेम ऐसे आपको ये कंप्लीट करना है। मैं करवा रही हूँ फाइव ग्रुप ऑफ फाइव, तो फाइव आपको काउंट करने हैं और उसका ग्रुप बना लेना है। One two three four five and grouping this. आपको ज़रूरी नहीं है सर्किल ही बनाना है, स्क्वायर रेक्टेंगल कुछ भी बना सकते हो। One two three four five. So from here we count and make a rectangle और a circle और a oval, any shape you want to do here. Then group of four, four का ग्रुप बनाना है हमें। One two three four. Here also we make the group of four. How many groups are there? Two groups. Group of two. One two, one two, one two, one two, one two, one two and one two. Two two marbles को वन ग्रुप में हमने लिया, तो कितने ग्रुप्स बन गए बेटा? One two three four five six seven. There are seven groups. Okay, then do this work in your maths notebook and do practice of this. Okay, then we will meet in the next class. Till then, bye bye. Thank you.